फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे प्रदूषण के बारे में। प्रदूषण से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से बने, उन सभी क्वेश्चन पे ही चलते हैं सीधे। और प्रदूषण और प्रदूषण के प्रकार ऐसे कुछ यहाँ से, और फिर वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण ऐसे करके। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण कहलाते हैं, तो ये एंथ्रोपोजेनिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जो मानव जनित पर्यावरणीय पर्यावरणीय प्रदूषण कहलाते हैं, एंथ्रोपे एंथ्रोपोजेनिक कहलाते हैं। अगला है, मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण पर्यावरण कहलाता है, तो एंथ्रोपोजेनिक जेनिक पर्यावरण कहलाता है। यानी यही रिपीट क्वेश्चन हुआ शायद इसमें। यह अगला पूछा गया, जैव विघटित जैव विघटित प्रदूषण क्या होते हैं? तो वाहित मल जो होते हैं वो जैव विघटित प्रदूषण होता है। उसके बाद में कौन सा जैव अपघटित अपघटनीय प्रदूषक है? तो ये सीवेज होता है, सीवेज। ऐसे प्रदूषक जिनका सूक्ष्म जीवधारियों द्वारा पूर्ण विघटन क्रिया जा सके जैव अपघटनीय प्रदूषक कहलाते हैं। ये पारिस्थितिकी तंत्र के लिए उपयोगी हो सकते हैं, जैसे सीवेज है, कागज़ है, लकड़ी इत्यादि। कौन सा जैव निम्नीकृत निम्न निम्नीकरणीय है? तो ये प्लास्टिक हो जाता है। वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं जैव निम्नीकरणीय कहलाते हैं। तो जैसे विकल्प में से रबर जैव निम्नीकरण है, तो रबर होगा इसका आंसर, प्लास्टिक नहीं रबर होगा, ठीक है, तो रबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन क्या, अगला प्रदूषण ही है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर क्वेश्चन बनेगा आपसे तो यही क्वेश्चन बन सकता है कि जैव विघटित प्रदूषक कौन कौन से हैं, ठीक है। तो इसमें क्या क्या आता है भाई, जैव विघटित प्रदूषकों के कुछ उदाहरण हैं, जैसे घरेलू अपशिष्ट है, मूल है, मूत्र है तथा मल है, वाहित मल इत्यादि। जैव निम्नीकरणीय प्रदूषक या जैव विघटित प्रदूषक जैसे कि घर का कूड़ा है, पशुओं के मलमूत्र हैं, सीवेज है इत्यादि का होता है। उसी प्रकार से जैव निम्नीकरणीय प्रदूषकों को आसानी से प्राकृतिक तरीके से नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है भाई। अगला आता है वायु प्रदूषण। यहाँ से शुरुआत होता है वायु प्रदूषण के बारे में, और यहाँ से क्या-क्या क्वेश्चन बने उन सभी क्वेश्चन पे ही चलते हैं सीधे। तो पहला क्वेश्चन क्या बनता है भाई, क्वेश्चन आपसे पूछा गया, कहाँ निकल गया भाई, हाँ, वायु प्रदूषण क्वेश्चन। अच्छा, पहले बहुत कुछ उन्होंने लिखा है इसमें, उसके यहाँ से चलते हैं, ठीक है। कहता क्या है कि कोयला कोयला है, पेट्रोल है, डीजल है आदि का दहन मूल स्रोत है क्या? तो वायु प्रदूषण का होता है। वायु प्रदूषण इससे होता है, कोयला है, पेट्रोल है, डीजल आदि के दहन से होता है। क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है।
प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे के बनने के समय निम्न में से कौन सा एक उत्पन्न होता है? जब क्या होता है, प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे के बनने के समय कौन सा एक उत्पन्न होता है? तो नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड उत्पन्न होता है। धूम कोहरा मानी स्मॉग, स्मॉग और फॉग के मिलने से बना होता है। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा वायु प्रदूषण की एक एक अवस्था है। गाड़ियों और औद्योगिक कारखानों से निकले हुए निकले धुएँ में उपस्थित नाइट्रोजन ऑक्साइड तथा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैसें सूर्य के प्रकाश में हाइड्रोकार्बन के साथ अभिक्रिया करके कई सारे द्वितीयक प्रदूषकों को जन्म देते हैं, जैसे ओजोन है, फॉर्मेल्डिहाइड है और परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट है और द्वितीयक प्रदूषकों से प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे उत्पन्न होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा गया भैया, कहता है कि प्रकाश रासायनिक धूम्र का बनना किन किस किन के बीच अभिक्रिया का परिणाम होता है? तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड और ओजोन तथा पराग पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट के बीच सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है। तो ये जस्ट अभी ऊपर भी पढ़े थे, इसका आंसर यही है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, कहता है धुआँ में आंखों को प्रभावित करने वाला कौन सा शक्तिशाली उत्तेज्य होता है? तो इसमें होता है पराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट होता है, पराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट होता है होता है। हम्म, अगला क्वेश्चन कहता है कि सामान्य परिस्थितियों सामान्य स्थितियों में वातावरण में प्रदूषण उत्पन्न करने वाली गैस कौन सी होती है? तो सामान्य जो वातावरण होता है उसमें CO carbon monoxide, CO CO carbon monoxide. कौन एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है? तो द्वितीयक प्रदूषक आपका सल्फर डाइऑक्साइड द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, बाकी पी ए एन है, स्मॉग है, ओजोन है, ये सभी द्वितीयक प्रदूषक के अंतर्गत आते हैं। प्राथमिक प्रदूषक होते कौन कौन से हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है और सल्फर डाइऑक्साइड है। तो सल्फर डाइऑक्साइड क्या होती है? प्राथमिक में आती है। द्वितीयक में कौन कौन से? जैसे ओजोन हुआ, पराक्सी एसिटिल हुआ, नाइट्रेट हुआ। अगला देखते हैं कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है? तो इसमें स्मॉग हो जाएगा, सी ओ टू है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, फ्लाई ऐश जो होते हैं ये सभी कैसे होते हैं? प्राथमिक प्रदूषक होते हैं। द्वितीयक में स्मॉग आ जाता है। अधूरे प्रज्वलन के कारण मोटर कार एवं सिगरेट से निकलने वाली रंगहीन गैस कौन सी होती है? तो ये होती है कार्बन मोनोऑक्साइड होती है। कौन सी भैया होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड होती है। मोटर वाहनों से निकलने वाली निम्न में से कौन सी एक मुख्य गैस होती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, इसका भी आंसर। वाहनों में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु जो वायु को प्रदूषित करती है, लेड होती है।
कहता है वाहनों में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु वायु को प्रदूषित करती है तो लेड हो जाएगी। लेड क्या होता है थोड़ा इसके बारे में देख लेते हैं। लेड को इंजन में नॉकिंग रोकने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। अब परिशोधनशाला तकनीक में उन्नयन के कारण पेट्रोल में लेड डालने की आवश्यकता समाप्त हो चुकी है। लेड एक वायु प्रदूषक है जिससे कई गंभीर स्वास्थ्य परिणाम परिणाम हो सकते हैं। लेड बच्चों में दिमाग के विकास में बाधा पहुंचाता है, उनके बुद्धिलब्धि लेवल को घटाता है तथा वयस्कों में हृदय व श्वसन संबंधी बीमारियों को उत्पन्न करता है। सीएनजी का मुख्य घटक कौन सा होता है? तो मीथेन होता है। क्या होता है इसका? सी एच फोर होता है। तो सी एच फोर मीथेन होता है। चलिए भाई आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कहता है कि कौन रक्त धारा को दुष्प्रभावित कर मौत उत्पन्न कर सकता है? कौन सा प्रदूषक है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड हो जाता है। कौन वायु, कौन सा वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में घुल जाता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड ही होता है इसका आंसर। इसके बाद में कौन वायु प्रदूषक सर्वाधिक हानिकारक है? Carbon monoxide. कौन सी एक वायु प्रदूषक गैस है जो जीवाश्म ईंधन के ज्वलन स्वरूप उत्पन्न होती है? Sulphur dioxide. इसमें क्या हो गया? इसमें हो गया सल्फर डाइऑक्साइड। मतलब कौन सी एक है जो वायु प्रदूषक गैस है जो जीवाश्म ईंधन के जलने से उत्पन्न होती है? तो इसका आंसर सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कहता है फ्लाई एश एक प्रदूषक दहन उत्पाद है जो प्राप्त होता है जलाने से। तो ये कोल जलाने से प्राप्त होता है। कोल मतलब पत्थर के कोयले को, तो ये कोल कहते हैं। फ्लाई एश जो होता है एक प्रदूषक दहन उत्पाद होता है। फ्लाई एश प्रदूषक होता है तो ये जस्ट अभी ताप विद्युत संयंत्र से उत्पन्न होता है। निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक के जैविक सूचक का कार्य करता है? तो लाइकेन जो होते हैं वो सल्फर डाइऑक्साइड की अगर मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो पता कर लेते हैं। उसके बाद में देखो वायु प्रदूषक का सूचक है लाइकेन होता है। उसके बाद में कौन सा वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का, ये भी इसका भी आंसर लाइकेन्स है। वायु प्रदूषण संकेतक पौधा लाइकेन। लाइकेन से क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया भैया। लाइकेन सबसे अच्छे सूचक होते हैं तो ये होते हैं भाई वायु प्रदूषण के होते हैं, वायु प्रदूषण को बता देते हैं। कौन सा जल प्रदूषक नहीं है? जल प्रदूषक नहीं है तो सल्फर डाइऑक्साइड नहीं, क्योंकि ये वायु प्रदूषक है। बाकी जस्ता है, तांबा है, निकल है, वो सब आपके जल प्रदूषक हो जाते हैं। भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर कौन सा है? तो अंकलेश्वर है, अंकलेश्वर है, ठीक है।
उसके बाद में ये अच्छा उस टाइम का करंट का था, छोड़ देते हैं इसको, छोड़ो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से कहता है प्रदूषण युक्त वायुमंडल में में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? तो वर्षा के द्वारा किया जाता है। वर्षा के द्वारा वायुमंडल स्वच्छ हो जाता है जब वर्षा होती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है आपसे कि वायु प्रदूषण नियंत्रण हेतु सितंबर 2018 में वायु वायु प्रणाली का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? तो दिल्ली में किया गया। कहाँ पर? दिल्ली में किया गया। एशियाई भू बादल भू बादल 2002 अधिकांशतः फैला था। कहाँ पर? तो दक्षिण एशिया में फैला, दक्षिण एशिया में फैला था। जाड़े की ऋतु में दिल्ली में दिल्ली में क्या होता है? जाड़े की ऋतु में दिल्ली में वायु प्रदूषण उच्च स्तर का रहता है। कारण क्या बताता है? कहता है कि मोटर गाड़ियों में दहन प्रक्रिया जाड़े में बढ़ जाती है। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता है। तो केवल कथन इनका सही है, ये सही है, बाकी आर गलत है। इसके बाद में यहाँ पर <clears throat> इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक प्रदूषक कहते हैं, इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक है, तो ये हो जाएगा रेडॉन गैस। कौन सी? रेडॉन गैस हो जाएगी। उसके बाद में सिगरेट के धुएँ में मुख्य प्रदूषक कौन से होते हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन होते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन होते हैं। रिंग, रिंगेल, रिंगेलमैन स्केल का प्रयोग किसके घनत्व के मापन में किया जाता है? तो धुआँ के घनत्व के मापन में किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि ईंधन के रूप में, हाँ कहता है ईंधन कहाँ चला, ईंधन के रूप में कोयले का उपयोग करने वाले शक्ति संयंत्रों से प्राप्त फ्लाई एश के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? फ्लाई एश का उपयोग भवन निर्माण के लिए ईंटों के उत्पादन में किया जाता है, सही बात है। फ्लाई एश का उपयोग कंक्रीट के कुछ पोर्टलैंड सीमेंट अंश के स्थानान स्थानापन्न के रूप में किया जा सकता है, सही है। तीसरा कहता है कि फ्लाई एश केवल सिलिकॉन डाइऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड से बना होता है, इसमें कोई विषाक्त तत्व नहीं होता है। भाई गलत है, होता है, विषाक्त तत्व तो इसमें मिलते हैं। तो केवल एक और दो इसमें कथन सही है, ठीक है। अगला कहता है कि कौन सा कौन सा कारण है जो बेंजीन प्रदूषण उत्पन्न करते हैं। पहला कहता है स्वचालित वाहन, दूसरा कहता है तंबाकू का धुआँ और लकड़ी का जलना, और क्या कहता है रोगन किए गए लकड़ी के फर्नीचर का उपयोग और पॉलीयूरेथेन से निर्मित उत्पादों का उपयोग। फिर कहता है इसमें कौन सा सही है, तो एक दो तीन सही है, तो ये वाले गलत हैं, मतलब चार पाँच गलत हैं और केवल यही वाले सही हैं। जो बेंजीन प्रदूषण होता है वो ऑटो ऑटोमोबाइल द्वारा निष्कासित पदार्थों से होता है। उसके बाद में तम्बाकू का जो धुआँ होता है उससे होता है, और लकड़ी का जो जलना होता है इससे आपका बेंजीन प्रदूषण उत्पन्न होता है। अच्छा भैया, अगला क्वेश्चन कहता है कि कौन सा एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है? तो वायु प्रदूषण की यंत्रीय विधि साइक्लोन डिवाइ डिवाइडर नहीं है, साइक्लोन डिवाइडर नहीं है, बाकी साइक्लोन कलेक्टर है, साइक्लोन सेपरेटर है, बैग फिल्टर है। अगला कहता है कि हमारे देश में हमारे देश में शहरों में वायु गुणवत्ता सूचकांक का परिकलन करने में साधारणतः वायुमंडलीय गैसों में से किनको विचार में लिया जाता है? तो सी ओ टू, फिर कहता है carbon monoxide, nitrogen dioxide, sulphur dioxide और मीथेन। तो इसमें जो लिया जाता है वो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड लिया जाता है और क्या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड लिया जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड लिया जाता है, मीथेन और सी ओ टू को छोड़ दिया जाता है, तो केवल यही लिए जाते हैं। उसके बाद में देखना, हम्म, अगला क्वेश्चन कहता है कि वायु सर्वेक्षण राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा किस वर्ष में प्रारंभ किया गया? 2019 में किया गया। मेट्रोपॉलिटन शहरों में कौन से मुख्य वायु प्रदूषक होते हैं? कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएंगे इसका आंसर। तो ये बा, बाकी फ़िलहाल इसने इन्होंने बाहर कर दिया था मूल्यांकन से, क्योंकि सी ओ टू भी होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी होता है, सल्फर डाइऑक्साइड भी होता है, सीसा, ओजोन आदि भी होते हैं। फिर कहता है कि अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन भैया हाँ यहाँ पे देख लेते हैं। कहता है कि वाहनों में उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करने वाले उत्प्रेरक परिवर्तन की सिरेमिक डिस्क किससे स्तरित होती है स्तरित होती है? तो ये पैलेडियम से पैलेडियम से होती है। अगला टॉपिक ही है अम्ल वर्षा। अम्ल वर्षा से क्वेश्चन बने कई सारे।